सो हे गाई स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे चैनल में तो दोस्तो महारास्ट्रा सीटी एंसे 2022 का जैसा कि आप लोगों को पता है रिजल्ट डेकलेर कर दिया गया है आपको परसेंटाइल मिल चुका है और अब जो हमें इंतजार है रैंक लिस्ट का और फिर कैप राउंड का इंतजार है तो देखते कब इनका कैप राउंड स्टार्ट होता है उमीद तो था कि 20 तारीक तक हो जाएगा लेकिन आज 23 हो गया कि बीटेक वालों का कैप प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है उनका नोटिफिकेशन आ चुका है तो हमारा भी बहुत ही जल्द स्टार्ट हो जाएगा तो बस आप वेट करो और उसके इलावा कुछ कर भी ने सकते हो तो यार आगे बढ़ने से पहले मैं बता दूं कि हमार जो reply दे रहें लगबख सारे बच्चे का जितने silly questions भी आते हैं छोटे-छोटे questions भी आते हैं मतलब आप सोच नहीं सकते हो कि यह सब भी MCA वाले बच्चे पूछ सकते हैं ऐसे से questions आते हैं मैं उनका भी solution देने की solutions प्रोवाइट किया है तो यार आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि जो है टॉप colleges में कितनी fees लगती है और उस हिसाब से placement कैसा है तो आपको जो है एक अनुमान लग जाएगा कि जो है preference डालने टाइम कि आपका background कैसा है family background कैसा है या फिर कुछ और है फीस से related तो हमने एक live session लिया था तो उसमें इस टॉपिक पर वीडियो बनाने का ज्यादा जिक्र किया गया था तो हमने डेटा उठाया है और यह जो फीस हमने है यह approximate है accurate फीस नहीं है इससे उपर यह नीचे हो सकता है हमने किसी website से उठाया तो आप लोग को भी पता है कि जो website में फीस डाली जाती है वो सही नहीं होती है मतलब approximate होती है उसी के आसपास होती है इंगम सीधा नहीं होता है तो आपका एक अनुमान लग जाएगा कि हाँ इतनी फीस होने वाली है तो चलिए बहुत ज्यादा लेट होगी है हम वीडियो को सुरू करते हैं तो टॉप कॉलेज फीस बसे प्लेस्मेंट यह मारास्टा सीटी का है दोस्तो डिपार्टमेंट तो सबसे पहले यह देखिए हमने लिस्ट निकाल के रखा है हमने 15-16 कॉलेजिस क लिस्ट निकाला है और लगबग आगर आप देखोगे आप एक एनलेसिस करेगो करोगे तो लगबग सबका सेम फीस है और उसी साब से प्लेस्मेंट भी जाता है तो जैसा कि हमने बता है कि मारास्टा में प्लेस्मेंट के लिए कोई दिक्कत नहीं होने वाली है सिर्फ एक बार ध्यान रखना है कि आप अफोर्ड कर पाते हो कि नहीं अफी एक बार देख लेना कि आपको ये कैसा लगता है तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो को तो देखिए ये डिपार्टमेंट उस कंप्यूटर साइन सवित्री वाइफ फुले पूने उनिव साल का तो उनका जो हो सकता 30,000 में ही कंप्लीट हो जाए तो अजर देन महाराष्टा स्टेट के बच्चों के लिए ही है ये फीस आप इसका आधा कर सकते हो अगर आप महाराष्टा से हो और महाराष्टा कैंडिडेट हो तो आप अगर ये वीडियो देख रहे हो तो जितनी देन महाराष्टा केंडिडेट के लिए फी काफी जाता है जाती है तो उसी को लेकर के हमने ये वीडियो भी बना रखा है तो ये देखे डिपार्टमेंट ऑफ कंप्यूटर साइंस के लिए 78,000 जाती है दोनों साल का ये ये टू येर्स का है टोटल फीस है 78,000 ये महाराष था कि इसका जो फीस है वो परियर के इसाब से 35 या 36,000 रुपय लगते हैं तो ये देख लेना आप तो अब दूसरे कॉलेज के हम बात करते हैं वहादिय विद्या भवन सरदार पटल इंस्टिूट ऑफ टेक्नोलोगी जिसे SPIT बोलते हैं बहुत सारे बच्चे पूछते भ सब्सक्राइब करते हैं इसलिए बच्चे इस पर जानने की कोशिस करते हैं अगर थोड़ा सा भी अफॉर्ड कर पाते हैं तो बच्चे इस पर जरूर से जरूर जाते हैं तो एट लाक रुपया है इसका जो है अवरेज पैकेज अब हम बात कर लें जो चेंबूर मुंबे में स्तित है यह 2.17 लाक इसकी फी है टोटल फी से 2 साल की और एवरेज पैकेज है 6.5 लाक यह हम द फीजा कम फीज होती है बहुत ही कम मतलब अगर यह 2.17 है तो अगर आप महारास्टा स्टेट से हो केटेगरी वाइस हो तो आपको दोनों साल में 50,000 यह 50,000 से भी कम लगेगी फीज तो आप यह फी मत देखना आप से प्लेस्मेंट देखो यह अधर दिन महारास्टा केंडि एक आप एप्रोक्सिमेट वैल्यू लगा सकते हैं कि हाँ इसे इसी के आसपास आपकी फी होने वाली है और फिर बंसी लाल रामना थागरवाल चरिटेवल ट्रस्ट कर्मा इंस्टीट ऑफ टेक्नोलजी भी इटी बहुत सारे बच्चे बोले थे कि वी इटी जो है एमसी ए एक हटा दिये इस साल हमें पता नहीं है लेकिन अगर हटा दियोंगे तो मैंट मिसा नहीं लेंगे लेकिन अगर आप प्रिफरेंश डालोगे तो पता चली जाएगा तो यह टॉप फॉर्थ के कॉलेज है दोस्तों तो आप देख लेना एक बार इसकी फीस है 2.79 लैक और ज जैसे ही प्रिफरेंश का लिस्ट डाले गए तो उस टेम तो पता चली जाएगा हमें कि है की नहीं इसमें फिर S.I.S. College of Management Studies Mumbai जो मुंबई मिस्ती थे इसका 1.8 लैक फीस है और 7 लैक जाते हैं प्लेस्मेंट मतलब यह अच्छी कॉलेज है प्लेस्मेंट के इसाब से देखि यह तो मैं personally भी बहुत अच्छा कॉलेज को मानता हूं इसलिए इस पर मैंने एक ही कॉलेज रिव्यू बनाया है वीडियो यही कॉलेज है अगर आपको यह कॉलेज का रिव्यू देखना है तो यार हम मैं description में लिंक देदूँगा आप जाकर के यह वीडियो जरूर देखन और इसकी जो फीस है वो 2.10 लाग है 5-6 लाग इसका एवरेज प्लेज में जाता है फिर थाकुर इंस्टूट ऑफ मेनेजमेंट इस्टेडीज करियर डेवलप्मेंट एंड रिसर्च कांडी वली इसका 2.6 लाग टोटल फीस है 6 लाग जो है इसका एवरेज पैकेज जाता ह मेटी मुंबई एजुकेशन ट्रस्ट एजुकेशन इंसिच्यूट ऑफ कंप्यूटर साइंस बेंद्रा मुंबई में स्टीथ है 3 लाग इसका एप्रोक्स वीस है 7 लाग जो है इसका प्लेस्मेंट जाता है मेटी मेटी तो है भी बहुत ही अच्छ है और काफी ज्यादा हा यह ज्यादा भी हो सकती है फिर नौवे नंबर पर आते है डिवाई पाटल इंसिच्ट ऑफ मेनेजमेंट जो पिंपरी मिशती थे दोस्तों इसका फीब बहुत ही ज्यादा है दो लाक रुपे है मतलब दो साल का फीब और प्लेस्मेंट भी ठीक ठाक है फीब ठीक ठाक है तो प्लेस्मेंट ठीक ठाक रहेगी रहेगी यार एलना इंसिच्टूट ऑफ मेनेजमेंट एजू के मेनेजमेंट साइंस पूने 1.4 लाक 4.4 लाक इसका प्लेस्मेंट है सरी रामदे बावा कॉलेज अंजिनिक यह बहुत सारे बच्चे पूछते है कि कॉलेज कैसा है तो जो फीस है वर 2.16 है 4.5 लाक इसका प्लेस्मेंट जाता है भारते विद्यापित इंसिच्टूट ऑफ मेनेजमेंट 3.14 और 4.6 लाक इसका प्लेस्मेंट जाता है फिर अकुडी वाला डिवाई पाटेल 1.99 दो लाक मान ही लोग इसका जो फीस है दो साल की और 5 से 6 लाक इसक है 6.50 लाक प्लेंट जाता है डेकें ए GUसाइटेि टॉटल फीस है 1.2 लाक ठूढ़ 3 लाक प्लेस्मेंट जाता है तो यह सब दोस्तों हमने अर टॉटल प्लेस्मेंट बता है टॉटल फी के लिए ही एधना हाइ अधर दन महारश्टरा के बच्चों के लिए और महारास्टा केंडिडेट के बच्चों के लिए इसमें काफी कम फीश लगती है और उपर से इनको स्कॉलर्स्ट्रिप को भी प्रोवाइट किया जाता है महारास्टा इस्टेट गॉवर्मेंट की तरफ से तो महारास्टा वाले के लिए तो बहुत बेनिफिट है यह फी ब आप से placement कम जाएंगे लेकिन fee में कोई कमी नहीं आने वाली है जैसे हैं गड़ हो गया और फिर केके वागा हो गया fee में कोई कमी नहीं आएगी दोस्तों placement में हलका हलका कमी आते रहेगी तो आप अंदाजा लगा सकते हो कि कैसा है colleges और कैसी है fee यह हमने कॉलेज कौन सा कॉलेज कितनी अच्छी कितने नंबर पर कौन से कॉलेज आपको भरना चाहिए इस टाइप की वीडियो आने वाली है और फिर अगर आपको कोई भी questions है तो आप personally हमसे थैंक यू सी यू